हलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे आज हम बनाने जा रहा है एक स्पेशल कॉक्टेल तो चलिए शुरू करते हैं कॉक्टेल को बनाने के लिए चाहिए हमें हाजमोला जो की रेगुलेर होनी चाहिए कोई दूसरे फ्लेवर नहीं चलेंगे हम लेंगे कोल रिंक, पेपसी ये थमसब कोई भी चलेगी रम चाहिए, ये ओल्ड मॉक, कैप्टन मॉर्गन या और कोई भी ब्रांड चल सकता है लेमन चाहिए, लेमन जूस के लिए और आइस क्यूब चाहिए तो चलिए शुरू कर सबसे पहले हम लेंगे हाजमोला हाजमोला के दो से तीन टेबलेट्स जो है उनको किसी भी बरतद में निकालके उनको अच्छे से मेश करेंगे बिल्कुल पावडर बन जाना चाहिए इसमें गुर्टलिया नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल पाउडर हो जाना चाहिए हाजमुला का अब इस पाउडर को हम अपनी ग्लास में डालेंगे बिल्कुल पाउडर फॉम में हो जाना चाहिए सारे पाउडर को हम डालेंगे ग्लास में लेमन लेंगे मिडियम साइस का कोई भी लेमन लेके लेमन को दो पीस में डिवाइट कर देंगे ग्लास में लेमन जूस डालेंगे अब हम लेंगे 30 ml रम यह डालेंगे हम अपने मॉक्टेल के अंदर इसमें हम डालेंगे आइस क्यूब्स इसमें हम डालेंगे पेपसी थमसब यह जो भी आपके पास कोल्डरिंग अविलेबल हो इसमें डालेंगे कुछ लेमन के स्लाइसेज एक लेमन डेकोरेशन के लिए इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पूरा कोल्डरिंग से बर देंगे और इसको गार्णिश करने के लिए इसमें डालेंगे हम कुछ पूदीना लीव तो तैयार हो गया है हमारा रम मिक्स एक शानदार कॉक्टेल इसी तरह के वीडियो में लाता रहूंगा मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें और इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें ठेंक्स और इसी तरह के ड्रिंक्स बनाते रहें और एंजोई करें करें करें